गोंदिया नगरपरिशत शेत्र अंतरगत सभी प्रभागों को प्लास्टिक मुक्त कराने के लिए नगरपरिशत प्रशासन ने कमर कसली है जिसके चलते नगरपरिशत प्रशासन की और से शहर के सभी प्रभागों में प्लास्टिक बंदी मुहिम चलाई गई है मुहीम के तहर सिंगल यूस प्लास्टिक की बिक्री वह उपयोग करने वालों के खिलाफ दंडात्मक कारिवाई कर मामरा दर्श किया जाएगा गौर तलब है कि परियावरण वा स्वच्छता के लिए खातक साबित हो रहें प्लास्टिक पर शासन द्वारा प्रतिबंधन लगाया गया है जिसमें मुखे रूप से एक बार में उपयोग में आने वाली प्लास्टिक जिसमें पॉलिथिन विभिना आयो जनों में उपयोग की जाए जिसके पर शाथ नगर परिशत प्रशासन की और से 5 फरवरी को नगर परिशत मुख्यादिकारी चंदन पाटिल नगराध्यक्ष अशोक इंगले वस्वास्ते विभाग के कर्मचारियों की एक विशेश सभा का आयोजन किया गया इस सभा में नगर परिशत शेत्र की बिकरी वा उपयोग करने वालों पर शासन की नियमानुसार कड़े कारेवाई करने का मामला दर्ज किया जाएगा जिसके लिए शेहर के प्लास्टिक विक्रेताओं के साथ-साथ लॉन सभाग्रोह जैसे स्थानों पर होने वाले विभिन्ना आये जनों में उपयोग किये ज इस्पोजल थर्मकॉल का उपयोग करने वालों पर पारिवाई होगी BS Crime India News की रोजाना खबरों के लिए यूटूब चैनल, वेबसाइट, फेस्बुक, ट्वीटर, इंस्टाग्राम पर लाइक, कमेंट और शेयर करें साथ ही यूटूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले और गूगल प्ले स्टोर से BS Crime India News आप को डाउनलोड कर रोजाना खबरों के लिए हमसे जुडे रहे